भारतीय पुलिस महानिदेशक सम्मेलन 2023 में प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने स्मार्ट पुलिसिंग को लेकर अपना विजन साझा किया था। इस सम्मेलन में देश भर के जीजी, जीपी, डीआईजी और आईजी सहित पुलिस के आला अधिकारी मौजूद रहे। बैठक में आतंकी गतिविधियों की चुनौतियों के बारे में चर्चा की गई। सम्मेलन से लौटे DGP Abhinav Kumar ने पुलिस आला अधिकारियों को निर्देश दिए। उत्तराखंड DGP Abhinav Kumar से मॉडर्न चैलेंजेस के बारे में चर्चा की हमारे संवाददाता तुषार गुप्ता ने।
देश में आपराधिक और आतंकवादी गतिविधियाँ रोकने के लिए और साथ साथ पुलिस को स्मार्ट बनाने के लिए लगातार देश भर में सम्मेलन आयोजित किए जा रहे हैं और इसी के तहत अखिल भारतीय पुलिस महानिदेशक सम्मेलन 2023 राजस्थान के जयपुर में आयोजित हुआ, जिसमें विभिन्न चर्चा की गई, जिसमें शामिल हुए DGP Abhinav Kumar हमारे साथ मौजूद है। सर, किन विषयों में चर्चा की गई इतने बड़े सम्मेलन?
देखिए, ये जो एनुअल डीजीज कॉन्फ्रेंस होती है, ये जो हमारे देश की पुलिस व्यवस्था है उसका एक तरह से सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट होता है साल भर का। और ये अलग-अलग राज्यों में इसको आयोजित किया जाता है और माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय गृह मंत्री जी, राष्ट्रीय सुरक्षा का सलाहकार और सारे गृह राज्य मंत्रीगण, होम सेक्रेटरी साहब भारत सरकार के, वो तो उनके उनके प्रेजेंस में पूरे देश भर के सारे पुलिस फोर्सेस के डीजीज आते हैं, सारी स्टेट्स के, सारी यूनियन टेरिटरीज़ के और सारे सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशंस के। तो ये मतलब टॉप मोस्ट हमारे प्रोफेशन की ये गैदरिंग होती है और इसमें एक तो पहले के जो विषय होते हैं उनकी भी समीक्षा की जाती है और फिर आगे आने वाले वर्ष में जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लेवल पे गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज़ हैं उनको हमारे सामने रखा जाता है। अलग-अलग विषयों पे प्रेजेंटेशन होते हैं अलग-अलग एजेंसीज द्वारा और प्रधानमंत्री जी और माननीय गृह मंत्री जी भी अपना मार्गदर्शन प्रदान करते हैं और साथ-साथ कई सारे विषयों पे हमसे स्टेट से भी फीडबैक लिया जाता है कि जो महत्वपूर्ण विषय हैं उनके बारे में क्या क्या आ, मतलब हमारा अनुभव है या क्या हमारे सुझाव हैं। तो इस वर्ष भी जो ये पाँच से सात जयपुर में कॉन्फ्रेंस हुई, माननीय प्रधानमंत्री जी लगभग पूरा दो दिन उसमें रहे और उससे एक दिन पहले माननीय गृह मंत्री जी ने आके इसके इनॉग्रल सेशन को इसका मतलब उद्घाटन किया और अपने विचार रखे। और मतलब उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में मैं ये कहना चाहूँगा कि काफ़ी मतलब हम लोगों के लिए काफ़ी ये मतलब एजुकेशनल एक्सपीरियंस था। हमको एक तो जो वर्ष 2014 से प्रधानमंत्री जी ने स्मार्ट पुलिसिंग का विज़न दिया है और उस विज़न को साकार करने के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं और आगे क्या-क्या हमसे अपेक्षाएँ हैं उसके बारे में विस्तार से अलग-अलग एजेंसीज ने हमारे साथ चर्चा की और तो काफ़ी काफ़ी सारे बिंदु इस कॉन्फ्रेंस से निकल के आए हैं। बाकी तो जब हमें इसके फॉर्मल मिनट्स मिलेंगे तब हम उन पे वो करेंगे, लेकिन कल ही मैंने भी इस बारे में पुलिस मुख्यालय में अपने सारे वरिष्ठ अधिकारियों की एक मीटिंग बुलाई थी और उसके जो प्रमुख बिंदु थे जिस पे हमें कार्रवाई करनी है अगले तीन चार महीने में, उसमें हमने एक रणनीति बना दी है और इसके तहत अलग-अलग कमेटीज़ भी हमने पुलिस मुख्यालय में भी गठित कर दी हैं। शासन से भी एक हाई लेवल कमेटी बनाने का हमने आग्रह कर दिया है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि जो इस पुलिस कॉन्फ्रेंस के जो मेन एक्शन पॉइंट्स हैं उस पर हम अगले दो तीन महीने में सभी बिंदुओं पे कार्रवाई प्रारंभ कर देंगे और ताकि अगले साल की जब भी कॉन्फ्रेंस होती है और जब हम उत्तराखंड का हमें रिप्रेजेंट करने का मौका मिलता है तो हम प्रधान माननीय प्रधानमंत्री जी के सामने, माननीय गृह मंत्री जी के सामने एक हम उत्तराखंड पुलिस का एक अच्छा परफॉर्मेंस रख सकेंगे। और इसमें मैं ये भी बताना चाहूँगा कि माननीय मुख्यमंत्री जी, जो कि हमारे गृह मंत्री जी भी हैं, वो भी समय-समय पे इस बारे में प्रधानमंत्री जी का जो विजन है उसके अनुरूप हम लोगों को की समीक्षा भी करते रहते हैं, हम लोगों को मार्गदर्शन भी देते रहते हैं और उन्होंने भी इस कॉन्फ्रेंस से जुड़े हुए सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पे उत्तराखंड सरकार की ओर से जो जो भी हम संभव मदद होगी वो देने का हमें आश्वासन दिया है।
सर, साइबर क्राइम की बात की जाए तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से अब साइबर क्राइम अत्यधिक मात्रा में देखने को भी मिल रहा है, तो उसे रोकने के लिए उत्तराखंड पुलिस किस तरह से कार्य कर रही है?
देखिए, ये साइबर क्राइम की रोकथाम और साइबर क्राइम एक बहुत बड़ी चुनौती है और जिस तरह से पिछले दस वर्षों में स्मार्टफोन्स का प्रयोग बढ़ा है, आप देखते हैं हमारे प्रदेश में भी दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्रों में भी हमारे नागरिक जो हैं वो स्मार्टफोन का प्रयोग कर रहे हैं। तो स्मार्टफोन और ये जो आ, मतलब जो ये नया इंटरनेट का जो रेवोल्यूशन है, ये हमारी समझ से एक दुधारी तलवार है। अगर इसका सही तरह से प्रयोग किया जाए तो ये इससे वेलफेयर में, पब्लिक वेलफेयर में, खुशहाली बढ़ाने में, सूचना के आदान प्रदान में बहुत मदद मिलती है। लेकिन किसी भी टेक्नोलॉजी की तरह से इसके नेगेटिव यूजेस भी हैं और ये देखने को आया है कि पिछले दस वर्षों में साइबर क्राइम बहुत बढ़ा है। तो हम लोग लगातार इसमें एक तो इसकी रोकथाम के लिए जो हमें आवश्यक ट्रेनिंग देनी है अपने पुलिसकर्मियों को, उस पर बल दे रहे हैं। जो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर चाहिए उसको भी हम लोग लगातार अपग्रेड कर रहे हैं। और साथ ही साथ मेरा मानना यह है कि इसमें सिटीजन्स को भी अवेयर करने की बहुत ज़रूरत है। तो हम लोग समय समय पर साइबर क्राइम को लेकर जागरूकता संबंधी अभियान भी चला रहे हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि ये ये एक निरंतर प्रक्रिया है। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि मैं ये कह दूं कि साहब छः महीने बाद उत्तराखंड पुलिस से साइबर क्राइम ख़त्म हो जाएगा या सारी चुनौतियों का हम सामना। तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बदल रही है, साइबर साइबर टेक्निक्स का इस्तेमाल करने वाले क्रिमिनल्स भी अपनी टैक्टिक्स बदल रहे हैं, तो पुलिस को भी इसमें कंटिन्यूस अपग्रेड करना पड़ेगा, कंटिन्यूसली अपनी टैक्टिक्स चेंज करनी पड़ेंगी, कंटिन्यूसली अपना हार्डवेयर सॉफ्टवेयर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको अपग्रेड करते रहना पड़ेगा। लेकिन बस मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि साइबर क्राइम की जो चुनौती है उसको लेके उत्तराखंड पुलिस के सभी स्तर के जो अधिकारी और कर्मचारी हैं, हम लोग उसको पूरी तरह से वी आर मतलब अवेयर ऑफ द थ्रेट, हम लोग इसको एक चुनौती के रूप में स्वीकार करते हैं और बस हम जन ये भी विश्वास दिलाना चाहते हैं कि उत्तराखंड पुलिस अपनी ओर से साइबर क्राइम की जो, जो उभरती हुई थ्रेट है इसका सामना करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी।
सर, जैसे आपने बताया प्रधानमंत्री जी का जो विजन है कि स्मार्ट पुलिसिंग की तरफ जाए, उत्तराखंड की बात की जाए तो ड्रोन्स और साथ साथ देखा गया है कि जो सीसीटीवी की जो जाल दिखा बछाया गया है उससे कहीं ना कहीं जो आपराधिक गतिविधियां हैं वो थोड़ी कम हुई है, तो किस तरह से इसे और मॉडर्न किया जाएगा?
देखिए, अगेन जैसे सीसीटीवी है, सीसीटीवी में लगातार टेक्नोलॉजी अपग्रेड होती रहती है, तो हम लोग भी धीरे धीरे अपने सीसीटीवी का जो नेटवर्क है उसको अपग्रेड करते रहते हैं। सीसीटीवीज़ में हमारी कोशिश यही रहेगी कि जो भी हमारे प्रदेश के प्रमुख अर्बन सेंटर्स हैं वहाँ सीसीटीवी कवरेज सारे मेन सड़कों पे, सारे मोहल्लों में रहे। अ, साथ ही साथ जो हमारे मेन हाईवेज़ हैं और ख़ासतौर से जो ट्रैफिक एक्सीडेंट्स के लिहाज से जो सेंसिटिव पॉइंट्स हैं वहाँ पर भी हमारी सीसीटीवी कवरेज बढ़ाई जाए। और अ, हमारी कोशिश यही रहेगी कि सीसीटीवी एक बहुत अच्छा टूल है, फोर्स मल्टीप्लायर है, क्राइम के प्रिवेंशन और डिटेक्शन दोनों में इसका बड़ा उपयोग है, तो हम सीसीटीवी का हम लगातार नेटवर्क बढ़ाते रहेंगे। इसी प्रकार से और टेक्नोलॉजी जो है, कंप्यूटर सिस्टम्स हैं, एआई है, इसका भी हम सहारा लेके लगातार अपने ऐप्स को, अपनी वेबसाइट को अपडेट करते रहेंगे। हमारी कोशिश ये भी रहेगी कि अगले कुछ दिनों में चैटबॉट भी पुलिस का लॉन्च हो, जिससे कि कई सारी रूटीन के विषय जिसमें नागरिकों को सिर्फ जानकारी चाहिए, बेसिक जानकारी चाहिए पुलिस के बारे में, तो उसमें वो सीधे चैटबॉट से एंगेज करके ऐप के माध्यम से या फ़ोन के माध्यम से उससे क्वेरी कर सके और उस, उसकी क्वेरी का जवाब मिल सके।
सर, एक आखिरी प्रश्न, आईपीएस की जो आईपीसी की धाराएं हैं वो चेंज की गई है, उसको लेकर ट्रेनिंग किस तरह चल रही है पुलिसकर्मियों की?
देखिए, हमने इसमें इस संबंध में भी जो डीजीपी कॉन्फ्रेंस थी उसमें बड़े विस्तार से चर्चा हुई और हमारा प्रयास यही रहेगा कि जो भी उसमें केंद्र सरकार की मंशा है उसको एक तो लागू करने के लिए हमने एक उच्च स्तरीय कमेटी प्रपोज कर दी है। पुलिस मुख्यालय के स्तर पर भी हमने अलग अलग सब कमिटीज़ बना दी हैं और इसमें ट्रेनिंग बहुत बड़ा इशू है, सॉफ्टवेयर का अपग्रेडेशन बहुत बड़ा इशू है, अवेयरनेस कैंपेन बहुत बड़ा इशू है। तो इन सारे मुद्दों पे काम करने के लिए हमने कल ही मीटिंग करके अपने अधिकारियों की अलग अलग सब कमिटीज़ बना दी हैं और मुझे लगता है कि आने वाले एक साल में हमारा प्रयास रहेगा कि सारे सिस्टम्स को इसके लिए तैयार करते हुए हम इस साल के एंड तक या अगले साल की शुरुआत तक इन कानूनों को लागू कर सकें।
तो ये थे DGP Abhinav Kumar, जिनका साफ कहना है कि जो आने वाली पुलिस होगी वो स्मार्ट होगी और जिस तरह से जो सम्मेलन देखने को मिला अखिल भारतीय पुलिस महानिदेशक सम्मेलन 2023, उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह द्वारा जो विजन दिया गया है उसे आगे बढ़ाया जाएगा। कैमरा जर्नलिस्ट निशांत चौहान के साथ मैं तुषार गुप्ता, इंडिया वॉइस, देहरादून।